आप सबको विरानमश्कार आज का प्रेडिक्शन है बहुत यूनिक प्रेडिक्शन है यह यह आपको अपनी चंद्राराशी मालूम नहीं है तो भी आपका फीचर देख सकते हैं चार मैं मैं मनदब फोर्थ में 2023 का यह प्रेडिक्शन है नाइनिक नक्षत्रा बेज रासिफल है और चंद्राराशी बेजएड नक्षत्रा है लेगिन आपको यह आपकी चंद्राराशी क्या है यह मालूम नहीं है तो भी यह प्रेडिक्शन आपको एफेक्ट कर सकता है और कैसे करेगा जानिए आपके प्रेडिक्शन में नमस्कार जाइगड़े सोड्य फ्रेंट्स मैं हूँ नरेश्ट खत्री एस्ट लोजर एंदाबाद गुजरात से नक्षत्रा बेज रासी फल में आप सबका स्वागत है तो सबसे पहले तो जैसे रासी चक्र में प्रत्थम रासी मेस रासी है इसके लिए बात करते हैं यदि आपकी जन्मकुल्डी में चंद्रा एक नमबर के अंदर लिखा है तो आपकी रासी मेस है लेकिन यदि आपको मालूम नहीं है कि आपकी रासी क्या है लेकिन फिर भी कोई भी साल के अंदर 15 माई से लेकर 14 जून के बीच में आपका जन्म हुआ है तो आपके सूर्य म वुपारें उपर ग्रहophone सी सकाथ है कि सूरय से जो हमारे उपर इंपको फिजिकल में हैं है तो मत तो ये आपके जन्मक के सूर्य मेश राशी में था है है तो यह मकी सुर्य जंद्रा दोनों मेश राशी में हैं तो इस प्रूरिक्शन का आपको बहुत ज्यादा असर होने वह रहा हैं तो सबसे पहले बात करेंगे फोर्थ में का जो पंचांग है दैनिक पंचांग इस प्रकार है विक्रम सवन टू तू तू सेवन्टीनाइन वैसा कमास की जो तीथी है यह सुकलपक्स की चौदस है और जो नक्षत्र गुरुवा नख्षत्रहें रहात को नवज तर प्व हो tiklan यो तक बाद नख्षत्र स्वाथी होगा यह वजरख करक्रणगर चंदरारासी सुल्वे नवज तर बीस में स्वेस्मीड तक चित्रहें करो असे बाद में तूलरासी जे कि नर्सी जैंदी है कि आध्य संक्राचार्या का कईलाज गमन है और कि चौदस चोथिती है रात को ग्यारा बच कर पिस्तालिस में तक है गुरु वार और चित्रा नक्षत्रा आज उसका ही प्रेडिक्शन करेंगे कि चित्रा जो है रात को नव वच कर पतीस मीन तक हैं कन्या और कैसि सुभे नव बच कशन गर Secati करेंगेैं और गुरुतल्वार और और चित्रा नक्षत्र का भी एक विशेश्च्त फाल होता है जो आपकोOW सित्रकों क्या कहते हैं तो आज का दिन कुछ खास ठीक नहीं होगा क्योंकि हर किसी जातक को अपने कारे के अंदर बहुत कैरफूर डेना होगा कई बिस्तबन्स ना जाए कुछ प्रॉब्लम ना जाए व्यागर योनी जो इस नक्षट्र की है ये व्यागर योनी है व्यागर बिली तो भाग को तो इस नक्षट्र का चित्रा जो है रात को नौ बज कभी स्पीड तक चलने वाला है और इसका ही आज प्रेडिक्शन करेंगे चित्रा का तो फर्स्ट और बात करेंगे बेस रसी में जन्मे उजातकों के लिए अस्वीनी नक्षत्र में जन्मे उजातकों के लिए आज के दिन में भारी ओपोजिशन होने की संभावना है जिनका जन्म का सूर्य अस्वीनी है या चंद्र अस्वीनी है यह दूने जतकों के लिए साथ में काम करने वाले सव कर्मचारी गण के साथ भारी ओपोजिशन हो सकता है सूर्य भर्णी और चंद्र भर्णी के लिए एक सेमतारा है तो आज का दिन ठीक है सूर्य कृतिका और चंद्र कृतिका के लिए आज का दिन जो है ये विपत नक्षत्रा है तो भारी तनाव पूर्ण आज का दीन रहने वाला है जिनका भी जिन्मक का सूर्य कृतिका है या चंद्रकृतिका है तो ओपजीशन होगा maternal side के साथ या साथ में काम करने वाले साथ सहक करमचारी गण के साथ या तो health risk कुछ इस्यू कृइट हो सकता है में यह कृतिका और शाष्ण कृतिका प्रिश्ण कृतिका के लिए जो ट्रांडीड है आपका चंद्रा 6ऊ में चलने वाला है सुभे नवज कि 20 मीट चंद्रा 5 सामने है लेकिन उसके बाद 14 that उस मे सकता है तो में स्कृति का वाले ज्यादगों को अपने पार्टनर के साथ रिलेशन में तनावा सकता है कि चंद्र सब्तम सार में चलने वाले हैं नौश कर वीश मिट के बाद रासी तूला हो जाएगी तो तूला का चंद्रा जो है यह सेवन्थ होस को प्रभावित करने वाला होता है दामपत के जीवन को और उसके इंपेक्ट में जो भी जह तक वीवाइद हैं लाव रिलेशन सिप में हैं ऐसे जाता को बहुत careful रहना होगा में किरत नेंस कृतिका के लिए सातं में काम करने वाले सव्फरक्रमचारी गन के साथ तनर आ सकता है understand के सारहतर है अदूरिशान बरिक्सिरा के लिए जो अपर हैं जन्मा नक्षत्र है जन्मा तरहा हमेशा सूपफल देता हैं जिससे fatto कि आपके लिए दीन ठीक रहेगा और ऊतर्ट भेले के लिए आज का दीन संपत हैं तो रोहनी वारे जतगों के लिए आज का दीन एक्सेलेंट है आपके संपत नक्षत्र में चंद्रा है तो आज के दीन में खास करके आपको जो सपोर्ट करेंगे आपके साथ में काम करने वाले हैं या मामा मौसी की ओर से आपको कुछ जबजस बेनिफिट मिल सकता है मुरिक सिरा के लिए जर्मा नक्षत्रा है तो जर्मतार आप यह में शहशूपल देता है मिद्धू रसी के लिए ट्राइणली जो है वो पंचम्सान में होगी है तो पूर्व जर्मक के या इस जर्मक के कारियों को उजागर करने वाले हैं इसका फूब फ़ल मिलने वाला है और जिनका भी जर्मक का सूर्ययम व्रकसिरा है या चंद्ध्रा अपको निस्त्री मित्रों से लाब रहेगा और के समतानों से भी लाब रहेगा और मिठुन पुनर्वसू है इसकों के लिए जो ट्राइट आपका जो नक्षट्रा है ये आपके लिए मित्र नक्षत्र है तो मित्र भी जो नक्षत्र में था ग्रह जाते हैं यह भी शूपल देते हैं ऐसे कोई टेंशन वाली बात नहीं है ह्ठार नम्बर यह ने के करकर असी वढ़ा जरة चक होकों के लिए सुबह नवबचकर 20 में के बाद जो चंदर चलने वाले हैं आपके सुछ स्थां में चलने वाले हैं तो कहीं न कहीं स्ट्रेस और तर्नाव बढ़ेगा मगान वहान प्रोपर्टियादी को को लेकर माता को लेकर पीता को लेकर जौब में अपर लेवर्द के साथ कुछ संगर्स बढ़ सकता है जिनका जन्म का सूर्य करक है या चंद्रकर्क है यानि कि किसी विज़ा तक का जो जन्म है 15 जुलाई से लेकर 15 अगस्त के बीच में 14 अगस्त के बीच में ऐसे जङता को कि सुज्वा अगस्ति में होता है तो जिनका भी जन्म का सुर्य है कं पुस्य है या Τंढ्रकु यह करेंगे मकान वहान प्रॉपर्टी को लेकर यह रिलेशन में माता पिता जौब में अपर लेवल के साथ भारी संगर्स होने की संभावना रहती है तो आप सब है यह जातकों के लिए जादक नक्षत्रा है तो आपको प्रॉपर्टी में लाव रहने वाला है माता से लाव मिलने वाला है आपके लिए ऐग्राम सफिस है लेकिन चौथय सांते जब जब भी चंद्र जाते हैं तो मकान वहान प्रॉपर्टी एट्री का कोई कारिया करना चा का सूरे मधानक्षत्र में या चंद्रा मधानक्षत्र में यह जास्तवों का भारी वापोजिस्टेमावना इनु सब्सक्राइब दोनों जाताकों के लिए आज का दिन सूपफल देने वाला है स्मॉल डिस्टन्स यात्रा प्रवास सवलिंग से आपको लाप मिल सब्सक्राइब कन्या उत्रफ फालगुनी के लिए आज का दिन एक्सिलेंट रहेगा फाइनांस में जबजस्त बेनिफिट मिलेगा कन्या उत्रफ फालगुनी के लिए भी दिन आज का एक्सिलेंट है दन संपती में स्वरी उत्रफ फालगुनी के लिए और कन्या उत्रफ फालगुनी के लिए आज का जो चंद्र है चित्रा नक्षत्र का यह आपका विपत नक्षत्र है तो आपको भारी तनाव मिलने की प्रोब्लम क्या है जो सित्रा नक्षत्रा है एक तो आपका विपत है विपत में तेन साम और धूसरा यहां पर सत्रोनी भी बनता है क्योंकि उत्रव वाहे ओंगार तो आज के दिन में अपने भाई-बेन यह आपके नेवर सब्सक्राइब लेने हो तो डेफिनेटली विल बीडिफेटेट आपका हार निश्चीत है तो आज का दीद जो है आपको सम्ति से पस करना है सी उत्रफलगुनी और कन्या उत्रफलगुनी को अपने फैमिली मेंबर्स के साथ खास करके क्या करना होगा क्योंकि चंद्र आपके दनस्थन के अंदर होगे वाने में सेवर रतना होगा खास करके कुटों के अंदर आपका काम खराप कर सकता है पार आपको अपने जो फैमिली मेंबर्स के वो सपोर्टिव बनेंगे और आप विटमानी में जितनी विठास नर्वास रखेंगे इतना ही आपको लाब रहेगा तो आज का दीन आपके लिए एक्सेलेंट है करने रासी में चित्रा वाले जादकों के लिए जन्मतारा है तो जन्मतारा भी अमेशा शूपल देता है चंद्रा आगे निकल गए हैं आपकी रासी से तो आपके दन संपत्य में उद्धी करने वाले हैं तुला चित्रा के लिए जन्मा के चंद्रा है जन्मा के चंद्रा हमे तूला चित्रा वागजातबू के लिए जो आज का नक्षत्र है जन्मा नक्षत्र है तो आपके कॉन्फिडेंस में हुद्धी करने वाले हैं पार्टनर से आपको यह लाब करने वाले हैं तुला स्वाती के लिए आज का नक्षजत्र है अतिमीत्र अतीमीत्र नक्षजत्र भी आपके लिए श्रूम होता है तो आपका जो लिए पार्टनर है आपके साथ बहुत अच्छा भीभeral करेंगे आज रहनां थमिंट्र प्रमित्र नक्षत्र हैं तो आपके लिए भी दीन बहुत सुभ हैं पार्टनर सिर्फ में आज सक्से से तुलाराशी वरह जाता हो का दीन आज एक्सिलेंट रहने वाला हैं विष्टिक याने के आठ नंबर स्कॉर्प्यों चंद्र आपके बार्वेस्थान के अंदर हैं जिनका जन्मक का सूर्य विष्टिक है या चंद्र विष्टिक है विष्टिक के सूर्य का होता हैं पंद्रा नवेंबर से लेकर चौदा डिसेंबर के बीच में जन्मे होई जातक है इनके जन्मक के सुझे जो है यह व्रिष्टिक रासी में होते हैं तो यह प्रेडिक्शन आपको असर करने वारा है तो व्रिष्टिक के जातक हो के लिए चंद्रवार्वे सांग के अंदर है जो माइंड का लेने का आता है तो आप सब जल्दवाजी में नहीं लेना चाहिए भुष्टिक में नक्षत्र ट्रंजीट की बात करें तो जिनका जन्मका सूर्य विसाखा है यह जातक हो के लिए जो ट्रांजीट है आजका चंद्र लेकिन जन्मका सूर्य अनुरदा है या चंद्रा अनुरदा है यह जातकों के लिए आज का दिन वद्ध नक्षत्रा है आज के दिन में गए लिए डिसीजन आपके लिए फीचर में गलत सिद्ध हो सकते हैं तो शुड़ी टेक कर नौट टूट टेक एनी इंपोर्टन बाइक मक्षत रहे चित्रा तो आपके लिए यह ज्यान में मुद्धी करने वाला है एब्रोड रिलेशन एब्रोड करेंशन से आपको यह लाब करने वाला ट्रांजीट होगा एवरी येर 15 डिसेंबर से लेकर 14 जनुवरी की बीच में जन्मे हो जाता को के सूर्य धनुरासी में होता है तो ये प्रेडिक्शन जिनका जन्मका सूर्य धनुरासी में है इनको भी इंपेट करने वाला है तो चंद्रा जो बार्वे संग के अंदर है सोरी ग्यारवे संग के अंदर है दनुरसी के लिए जिनका जन्मका सुर्य मुला नक्षत्र में है यह जातक हो के लिए आज का चंद्रा प्रत्यरी नक्षत्र है प्रत्यरी बने अपोजिशन और भारी अपोजिशन होगा अपने स् तो पूर्वश अड़ा के लिए एक सेमतारा हैं तो पूर्वश अड़ा में जिनका जन्मका सूर्य है यह चंद्रा है यह जातकों के लिए आज का दीन एक्सलेंट रहेगा आपको बिजनेस में केरियर में लाप करने वालोगा और उत्रश अड़ा के लिए वंस अगेन आज क नक्षत्र वीपत हैं तो आपको अपने संतानों की ओर से नित्रों की ओर से कुछ तन्नाव मिल सकता है यह जो है उत्तरा सबसे पहले कृतिका मेश अवं बुरुश्यवराशी उत्तरा फालगुनी सी एवं कन्या रासी और उत्तरा शाड़ा धनू एवं मकर रासी यह तीनो सब्सावित है तो कि कि अध्यार जित्र नक्ष चरद उत्तर शड़ा को कहां है फें 23 करेगा तatyलाव सांद्रा यह जो है आपके डस्विष्थान में होंगे टैन्थावस में खास करके फादर के साथ अनिलेशन में तनाव आ सकता है जिनका जन्मका सूरय उत्रशाडा है या चंद्र उत्रशाडा है मकर सरवना के लिए आज का दिन एक्सेलेंट रहेगा जिनका जन्म का सूर्य सरवन है या चंदर सरवन है आपका तो आज चांदी चांदी है आज के देन में बिजनेस केरियर के अंदर आपका जबजस अप्लिट होने वरे हैं आपको जबजस benefit महिने वरे हैं कि मकर धनीष्ठा के लिए आज का नक्षत्र जन्म नक्षत्र है तो जन्मत अरा भी हमेशा सूपफल देता है इस जितांत के अनुसार आपके भी बिजन्देस और कारूबार में इंप्रूमेंट करने वाला आज का दिन महत्पर पूर्ण दिन रहने वाला है है को में राशी के लिए चंदर बागले सा में जो वागले सामने जो फ़ाल है यह ठीक नहीं है और छैकात में बद्रम्रका यह पहले से तो रिक हैं को राचे स्थे छन निकलकर आपके शनमेंगे सुबहे नयुक्outs के बाद तो अगती निश्चित है उसमें कोई प्र dato में नह यात्रा प्रवास के लिए मुत्रा नक्षटर रहे जो आपके लिए जो चंद्रा है सुबह नौ बच कर 20 मिट के बाद चंद्रा आपके स्टम स्थान में चंद्रा पारिवरिक मांवलों को लिकाव फाइन्सलबेटर को लेकर सूब फल देने वाले नहीं माने जाते हैं जिसके इंपेक्ट में आपको पानी से भी बचना होगा यदि आप नदी समंदर तालाप किनारे गुमने जाते हों तो पानी में अंदर ज्यादा ना होता है नक्षेत्र ट्रांटी जिनका भी जन्म रहें मेंन का सूर्य का होता हैं अवरि य इयर मार्ग से निकर ₹श hope कि सुर्य प्यूंत effective है ज मका सूर्य मेंकleft छंदर में नश्यमत है यह दोनों जाता करिए चंदर लाठ स्वेसन हैं तो निंका सूर्य है क्योंकि पूर्व बदरपत का 14 चरण मीन रजी में है। ऐसे जाता क्यों के लिए चंद्रा मीत्र नक्षत्र में होंगे। लेकिन जिनका जन्मका चंद्रा या सूर्य उट्त्र बद्रपत नक्षत्र में हैं। यह जाता भारी तन्नाव महसूस करेंगे पारिवरिक मॉमलों को लेकर या फाइनसर मेंटर को लेकर अब सबको विकल ट्रैवें भी कहर करना है और आखोंगों का विसस करना सब्सक्राइब करेंगे जिनका भी जन्मका सूरिय उत्तरभादरपद में या चंद्रा उत्तरभादरपद में और में रेवती के लिए आज का दीन एक्सिलेंट हैं कुछ गुप्त लाप मिलने वाला है और कहीं न कहीं से आपको धनकी प्राप्ति होगी आपके ज्यान में पिवर्प्ति होगी तो इस नक्षत्र बेस प्रेडिक्शन को एक लाइक का बटन घरू बनता है शोशल वीडियो के तमाम आदियां से यह यूनिक प्रेडिक्शन जो है नक्षत्र बेस प्रेडिक्शन है इसको अपने मित्रों के साथ ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा सेर करें ताकि उनको भी कि ये नक्षत्र बेस्त GNOWLGI का ग्जां और लाब मिले और ग्जांग बाटना एक क्षय का काम है टर विलते हैं जल्दी एक औरन एंट्रेस्टिंग प्रेडिक्शन नक्षत्र बेस्ट प्रेडिक्शने क्योंकि कि हार ग्रा जिस नक्षट्र में से जाते हैं उस हिसाब से वह उनको फ़न देते हैं नमस्कार